Hello and welcome back to Study Time Only. Today is Tuesday, 9 June 2020 and we are going to discuss the Hindu analysis. तो देख लेते हैं सबसे पहले कौन-कौन सी न्यूज़, कौन-कौन सी चीज़ें आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। यहाँ पे हम द हिंदू को हैंड रिटन नोट्स की मदद से डिस्कस करते हैं और साथ में आपको MCQ वगैरह सारी चीज़ें सॉल्व करवाई जाती हैं और साथ में हम आज से वर्ड मीनिंग भी कल से हमने स्टार्ट किया था और हम हर आर्टिकल के साथ कुछ जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स होंगे उसको भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन और देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज़ और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल आज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जिसको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले एडिटोरियल सेक्शन की ओर मूव करते हैं। And here is editorial section. तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पहला आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे, who is afraid of monetization of the deficit. तो यहाँ पे मोनेटाइजेशन से रिलेटेड बात की जा रही है, डिफिशिट की बात की जा रही है, तो इसको हम देखेंगे, इस आर्टिकल को डिटेल में डिस्कस करेंगे। Then after that हम डिस्कस करेंगे critical role of decentralise response, इसकी बात करेंगे कि क्या है डिसेंट्रलाइज, ये काफ़ी अच्छा आर्टिकल है तो इसको हम देखेंगे। बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स दिए गए हैं जो आप डायरेक्टली अपने मेंस आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं, तो इसको देखेंगे। देखिए यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप अगर मैं बात करता हूँ तो एल आई सी की यहाँ पे बात की जा रही है ये वाले आर्टिकल के अंदर स्टेप बाय स्टेप के अंदर, तो इसको हमने डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। एल आई सी के रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं, कहाँ कितना लाइन है, कहाँ कितने किलोमीटर तक क्या चीज़ें हैं, तो हमने प्रीवियस आर्टिकल में डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो आप लोग ज़रूर से आके प्रीवियस आर्टिकल्स को देखना है, आपको प्रीवियस वीडियोस को देखना है, तो वहाँ हमने डिस्कस किया हुआ है। सेलिंग स्पेस, ये, ये आर्टिकल भी हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। देखिए स्पेस एक्स का जो एक तरीके से, अ, मिशन है, तो ये एक प्राइवेट कंपनी है, एलोन मस्क की कंपनी है। याद रखना आपको, space X private Elon Musk की कंपनी है, जो कि अभी इन्होंने क्या किया, दो एस्ट्रोनॉट को, अ, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भेजा है। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के अंदर दो एस्ट्रोनॉट को भेजा है बाय द प्राइवेट कंपनी। तो पहली कंपनी ऐसी बन गई है जो स्पेस फ्लाइट में मतलब एक तरीके से जा रही है और प्राइवेटली। तो ये याद रखना होगा आपको, ये यूएस की ही कंपनी है। तो यहाँ पे क्या होता था कि यू, ये जनरल सी चीज़ें बात की जा रही है कि यूएस को 80 मिलियन अप्रॉक्सीमेटली क्या देना पड़ता था, 80 मिलियन डॉलर देना पड़ता था, रशिया को पे करना पड़ता था अगर कोई मिशन वगैरह भेजना है, इस तरीके से करना रहता था, क्योंकि नासा कभी-कभी इस तरीके से काम नहीं कर पाता था, इसलिए इसको करना पड़ता था। तो अब यहाँ पे एक अमेरिका आप कहेगा कि अमेरिका थोड़ा सा और मजबूत हो चुका है, क्योंकि अमेरिका के एस्ट्रोनॉट यहाँ पे सेंड किए जा रहे हैं।
और अमेरिका की प्राइवेट कंपनी के द्वारा किए जा रहे हैं और उससे कम रेट में किए जा रहे हैं, तो इसलिए इनको काफ़ी हेल्पफुल होगा कि एक तो अमेरिकन कंपनी ही है और दूसरी बात यहाँ पे उससे कम रुपए में ये चीज़ किया जा रहा है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको यहाँ पे याद रखना है ये आर्टिकल। और देखिए क्रिटिकल रोल डिसेंट्रलाइज रिस्पॉन्स चीज़ हम discuss करेंगे, सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स discuss करेंगे, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर आई हैं। Then after that we will discuss resume dialogue with Nepal now. तो किस तरीके से नेपाल के साथ जो डायलॉग है उसको रिज्यूम करते हुए उसकी हम बात करेंगे, उसको discuss करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो जाता है उसको हम देखेंगे इसके अंदर। क्लियर। Then finally हम देखेंगे ई डिप्लोमेसी एक्सपेरिमेंट क्या है, ई डिप्लोमेसी, डिप्लोमेसी क्या होता है। देखिए जनरल चीज़ है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, बहुत सारी चीज़ें जो है रुक गई थी, बहुत सारी चीज़ें हो गई थी, तो समिट्स वगैरह रुक गए थे, तो इसलिए आर्टिकल्स इतने ज़्यादा नहीं आ रहे थे। तो मेनली I R के ऊपर जो है आर्टिकल्स आ रहे हैं, जैसे ई डिप्लोमेसी। तो मे बी पॉसिबल आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाए, इसके वे कंसर्न क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, ये सारी चीज़ें पूछ ली जाएंगी। तो ये सारे पॉइंट्स हम इससे निकाल के आपसे discuss करेंगे। देखिए यहाँ पे वर्चुअल सपोर्ट, यहाँ पे देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि अब जो कैंपेन करेंगे वो वर्चुअल सपोर्ट करेंगे, इस तरीके से सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं। अब देखिए लॉस इन लॉकडाउन, यहाँ पे ये आप देख पा रहे होंगे, ये पिक्चर आप देख पाइए, इस पिक्चर को हम थोड़ा सा discuss करते हैं कि क्या लॉकडाउन का इफेक्ट रहा है। मे बी पॉसिबल इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्यों ऐसा हुआ है, तो ये आपको पता होना चाहिए। देखिए आप जनरल चीज़ है, वो अफेक्ट जो सबसे बेकार इफेक्ट हुआ है लॉकडाउन को, वो कहाँ कहाँ हुआ, मतलब सबसे बेकार आप देख रहे होंगे इंडिया लॉकडाउन का इफेक्ट सबसे नेगेटिव देखने को मिला है, सबसे ज़्यादा बेकार देखने को मिला है। मतलब लॉकडाउन जब किया गया था तब इंडिया के अंदर केसेस कम थे, ड्यूरिंग the lockdown India के अंदर केसेस बहुत तेज़ी से बढ़े हैं और आफ्टर the lockdown उससे भी तेज़ी से केसेस बढ़े हैं। तो इंडिया किस कैटेगरी के अंदर आ रहा है, सबसे बेकार कैटेगरी के अंदर इंडिया आ रहा है इस मामले में। Then फिर आता है वर्स्ट कैटेगरी के अंदर बांग्लादेश भी आता आ जाता है, सेकंड नंबर पे है, फिर थर्ड नंबर पे पाकिस्तान है, फिर कतर है। तो इन सब के नाम आपको याद रखने होंगे। रशिया हो गया, ठीक है। बैड जो सबसे जो बेकार है, मतलब वॉर से तो ठीक है, बैड कौन है, चीन हो गया, आ, ईरान हो गया, मैक्सिको हो गया, यूएस हो गया। तो ये सभी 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 क्या है, बैड इसमें है, मतलब लॉकडाउन बाद यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा केसेस बढ़े हैं। देखिए यहाँ पे दिया हो only India reached a stringency level of 100 highest possible in the list, but due to poor testing gain will were minimal.
गुड कैटेगरी के अंदर हम देखते हैं जो लॉकडाउन के बाद जिनको फ़ायदा हुआ है, जो जिनको एक्चुअल में जिन कंट्रीज़ को लॉकडाउन से फ़ायदा हुआ है वो कौन कौन सी हैं। बेल्जियम हो गई है, यहाँ पे यूके हो गई है, कनाडा हो गई है, जर्मनी हो गई है, इटली में काफ़ी फ़ायदा देखने को मिला है, टर्की में देखने को मिला है। तो ये सभी वो कंट्रीज़ हैं जिनके लॉकडाउन के बाद जहाँ पे केसेस डिक्रीज हुए हैं, ड्यूरिंग द लॉकडाउन जहाँ पे केसेस डिक्रीज हुए हैं, तो ये वैसी कंट्रीज़, इन कंट्रीज़ के नाम भी आपको याद रखना है। क्लियर हो गया। तो ये लॉस्ट इन लॉकडाउन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप एक बार माइंड में एक बार दो बार और अच्छे से देखिएगा ग्राफ को, तो मे बी पॉसिबल आप कहीं पे भी मेंस आंसर राइटिंग में इसको बना के आ सकते हैं, यूज कर सकते हैं। इस तरीके से आप दूसरे ग्राफ भी बना सकते हैं। चलिए अब चलते हैं हम फटाफट अपने हैंड रिटन नोट्स की और फटाफट चीज़ों को discuss करते हैं। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोगों ने अभी तक telegram group को ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर से जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है, तो वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर studytimeonly सर्च करके आप telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मैं सभी pdf, सभी इंपॉर्टेंट पीपीटीज, सभी इंपॉर्टेंट मटेरियल्स और लिंक वगैरह सब कुछ शेयर करता रहता हूँ जो आपको हेल्पफुल होगी। कोई भी मंथली मैगजीन हो जाती है और डेली का एनालिसिस हो गया है, ये सारी चीज़ें और इससे ज़्यादा बुक्स वगैरह अगर आप कभी रिक्वेस्ट करते हैं तो इस तरीके से बुक्स वगैरह भी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दी जाती है उसके अंदर। क्लियर। मोनेटाइजेशन ऑफ डेफिशिट, यहाँ पे देखिए जो आर्टिकल था इसको हम discuss करेंगे। ग्लोबल इंटीग्रेशन रिस्क असेसमेंट, Moody's की ने रेटिंग जो दी है, इंडिया की रेटिंग यहाँ पे घटा दी गई है मूडीज के द्वारा, तो ये क्यों घटी है ये हम देखेंगे, आखिर क्या कौन-कौन से इसके अंदर पॉइंट्स है वो सारी चीज़ें हम discuss करेंगे रेटिंग के बारे में। हेडक्वार्टर जो है मूडी का कहाँ है, न्यूयॉर्क के अंदर ही, आपको पता होना चाहिए। चलिए इसको हम discuss करते हैं। बिफोर that हम इसके कुछ जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स मीनिंग है उसको हम देख लेते हैं। यहाँ पे टोटल छः वर्ड्स मीनिंग मैंने निकाले हैं। मिस एप्रीहेंशन, इसका मतलब होता है रॉन्ग आइडिया, अगर किसी को गलत फहमी अगर हो रही है तो मिस एप्रीहेंशन हो रहा है, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं उसको गलत फहमी हो गई। एग्रीगेट, एग्रीगेट मतलब क्या होता है, टोटल, किसी चीज़ का पूर्ण योग आप जोड़ करके एडिशन करके टोटल एग्रीगेट आपका कितना रिजल्ट है, एग्रीगेट रिजल्ट कितना है, जो परसेंटेज होता है आप उसे एग्रीगेट कह सकते हैं। डाउनग्रेड क्या होता है, डाउनग्रेड, डाउनग्रेड का मतलब होता है दर्जा घटाना, किसी भी चीज़ की वैल्यू को नीचे कर देना, घटा देना। जैसे आप नीचे चले गए, डाउनग्रेडेड कर दिया, आपकी डिमोशन कर दिया एक तरीके से, उसे हम कहते हैं डाउनग्रेड। अपग्रेड, अगर अपग्रेड हो गया कोई भी, जैसे आपको उधर कंप्यूटर आप अपग्रेड कर रहे हैं, आपका ना मोबाइल अपग्रेड हो गया है या आपका न्यू वर्जन आ गया, न्यू वर्जन अपग्रेड होके आ रहा है, तो ये सारी चीज़ें क्या है, दर्जा बढ़ गया, उसमें क्वालिटी बढ़ गई है, सारी चीज़ें उसके अंदर चीज़ें इन्हेंस हो गई हैं। डिटोरेशन का मतलब क्या होता है, कमी, विकृति, किसी चीज़ के अंदर कमी हो रही है, उसके अंदर गलत है, वक्र विकृति, तो उसको हम डिटोरेशन कहते हैं, डिटेरोशन। तो आपको पता होना चाहिए। जंक क्या है, कबाड़, कचरा। जंक मतलब क्या होता है, कबाड़ और कचरा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। चलिए यहाँ देख लेते हैं, India Moody's rating downgraded तो मूडीज़ की, मूडीज़ ने इंडिया की रेटिंग जो है डाउनग्रेड कर दी है। अब देखिए रेटिंग क्या होती है, मूडीज़ क्या करता है, यहाँ पे जनरली रेटिंग देता है, आपको समझना चाहिए। अब जैसे आप भी कोई चीज़ें लेते हैं, खरीदते हैं तो क्या करते हैं, सबसे पहले उसकी रेटिंग देखते हैं, कोई मूवी देखने जाते हैं तो उसकी रेटिंग देखते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि देखिए किसी भी इकोनॉमी की अगर रेटिंग दी जाती है इस तरीके से, तो वहाँ पे जो इन्वेस्टर्स हैं सबसे पहले रेटिंग देखेंगे कि वहाँ पे कितना आसान है इन्वेस्ट करना, कितना नहीं, उस रेटिंग के हिसाब से वो वहाँ पे अपना इन्वेस्ट करते हैं इन्वेस्टमेंट। तो वही सारी चीज़ें होती है जो कि बहुत इफेक्ट डालती है इन्वेस्टमेंट से लेके हर एक छोटी छोटी और एक एक बड़ी बड़ी चीज़ों में। देखिए इन याद रखना है आपको, ये रेटिंग जो है जनरल सी बी ए ए टू से बी ए ए थ्री कर दिया गया है। यहाँ पे इनके रेटिंग देने का तरीका है, सबसे स्टार्टिंग में बता दूं, ट्रिपल ए ए ए ए देते हैं, फिर ए ए ए वन, फिर ए ए ए टू, इस तरीके से रहता है। तो ये आपको पता होना चाहिए ए ए ए थ्री, तो ये जो है रेटिंग देने का तरीका है। फिर बी ए ए शुरू हो जाता है, B A one, B A A two और बी ए ए थ्री। तो इंडिया यहाँ से यहाँ पहुँच चुका है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ये एक दर्जा नीचे जा चुका है इंडिया, तो ये थोड़ा सा एक रिस्क वाला है। अब बी ए ए का मतलब क्या होता है, अगर बी ए ए किस कैटेगरी के अंदर, मतलब मीडियम ग्रेड है, मॉडरेट क्रेडिट रिस्क है। इसके बाद सी ए ए भी आ जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। तीन में है B A A, sorry A A A, B A A और सी ए ए, बस इतना जनरल से इंफॉर्मेशन पता होना चाहिए। इंडिया की जो रेटिंग है बी ए ए टू से बी ए ए थ्री तक पहुंच गई है। अगर किसी को बी ए ए की कैटेगरी की रेटिंग दी जाती है, मतलब मीडियम ग्रेड है, मॉडरेट क्रेडिट रिस्क है वहां पे। अब देखिए क्या हो रहा है, इसकी वजह से बॉन्ड्स में बहुत ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलेगा। बॉन्ड्स कैसे कि आपको याद रखना होगा कौन-कौन से बॉन्ड्स, आपको मसाला बॉन्ड्स हो गया, एलिफेंट बॉन्ड हो गया, भारत बॉन्ड हो गया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इंडिया के बॉन्ड है, इसके ऊपर इफेक्ट देखने को मिल सकता है। इसका कॉज क्या, क्या रीज़न रहा है जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें हुई हैं, आपको पता होना चाहिए। वो क्या है, स्लो रिफॉर्म मोमेंटम। जो रिफॉर्म हो रहा है बहुत ही स्लो हो रहा है, जिससे अगर आप कह सकते हैं बैंकिंग सेक्टर के अंदर जो रिफॉर्म हो रहा है या हमारी एक तरीके से इकोनॉमी के अंदर जो छोटे-छोटे जो रिफॉर्म हो रहे हैं, ऐसा कहा जा रहा है वो रिफॉर्म का जो रेट है बहुत ही स्लो है, बहुत ही धीरे तरीके से रिफॉर्म हो रहा है, पॉलिसी की इफेक्टिवनेस नहीं है। अब देखिए ये जो बात की जा रही है कोविड नाइन्टीन के बाद की बात नहीं की जा रही है, कोविड नाइन्टीन के पहले की बात की जा रही है, उसके बेसिस में ये देखा गया है, इसको आपको समझना है। ऐसा नहीं कि कोविड नाइन्टीन की वजह से डाउनफॉल हुआ है। मूडीज ने ये सारी चीज़ें क्लियर की हैं कि ये कोविड नाइन्टीन की वजह से नहीं है, इंडिया की इकोनॉमी पहले भी नीचे जा रही थी, इसकी वजह से यहाँ पे डिक्रीज किया गया है। क्लियर। स्टैगफ्लेशन की कंडीशन यहाँ पे अराइज हो रही है, स्टेगनेंट हो गया और इन्फ्लेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है।
अब देखिए यहाँ पे कुछ और चीज़ें और आती हैं, जैसे क्रेडिट क्रंच। क्रेडिट क्रंच एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, जैसे एनबीएफसी के अंदर क्राइसिस आ गई है। अब क्यों हुआ है वो आपको पता होना चाहिए। आप लिख सकते हैं कि जो हमारी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज थी उसके अंदर क्राइसिस, बहुत बड़े क्राइसिस हुए थे, वो एक इफेक्ट देखने को मिलेगी। एनपीए कंट्रोल करने के लिए बैंक जो है अपना जो लोन वगैरह है इतने ईजिली नहीं दे रही है और उसका रेट ज़्यादा है, तो एनपीए कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, बहुत ज़्यादा एनपीए बढ़ गया था, एक वो एक फैक्टर हो सकता है। गवर्नमेंट का इंटरवेंशन, अ, बहुत तेज़ी से जो है कई कई सेक्टर में गवर्नमेंट का इंटरवेंशन बढ़ जाता है, तो जिसकी वजह से क्या होता है, गवर्नमेंट के इंटरवेंशन से जो है, अ, पॉलिसी मेकर बहुत ज़्यादा डिफाइन होती है, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट डिफाइन होता है, वो ग्रोथ डिफाइन होता है, बहुत सारी चीज़ें डिफाइन होती है। इसीलिए डिसइन्वेस्टमेंट का कॉन्सेप्ट आया था कि, अ, कुछ ऐसे सेक्टर है जहाँ पे इंडिया को डि-, अ, गवर्नमेंट को डिसइन्वेस्टमेंट कर देना चाहिए, अपने इन्वेस्टमेंट को हटा लेना चाहिए, प्राइवेट सेक्टर को लेके आना चाहिए, जिससे वहाँ पे ग्रोथ तेज़ी से बढ़े। क्लियर। अब इससे क्या हो रहा है, अ, हाई डेप्ट बर्डन बहुत तेज़ी से, जो बर्डन है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, क्योंकि हम डेप्ट बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, अ, जो एक तरीके से वो एक बर्डन है वो बढ़ रहा है, क्योंकि हमें चुकाना भी होगा at the end. Lower tax revenue, जो टैक्स रेवेन्यू जीएसटी की वजह से जो टैक्स का रेवेन्यू आया वो बहुत ही लोअर आया था, जितना हमने सोचा था उतना बेसिस पे नहीं आ पाए, तो टैक्स रेवेन्यू भी बहुत कम है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है डिसेंट्रलाइज से रिलेटेड है, लोकल गवर्नमेंट जो एक, अ, था उसके बारे में हम देख लेते हैं। अब केरला के एग्जांपल दिया गया और बहुत सारी चीज़ों के एग्जांपल दिया गया। यहाँ पे सबसे पहले आप देखिए पेंडेमिक चैलेंजेस, सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है पेंडेमिक की वजह से कौन-कौन से चैलेंजेस आए हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए कौन-कौन से आए हैं। जैसे कि इकोनॉमिक चैलेंजेस सबसे बड़ा, देखिए चैलेंजेस तो बहुत सारे हैं लेकिन ये मेनली चैलेंजेस है। सेकंड नंबर पे health infrastructure, health challenges, third number पे लाइवलीहुड बहुत लोगों की जो इफेक्ट हो रही है, और फोर्थ नंबर पे मोबिलाइजेशन। ये बहुत बड़े-बड़े चैलेंजेस है जो आप पुटअप कर सकते हैं, आंसर राइटिंग में लिख सकते हैं। यहाँ पे बताया जा रहा है कि इसका सॉल्यूशन जो है सिर्फ सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट नहीं बल्कि local government, that is the third tier of the government को एक साथ मिलकर काम करना होगा। सेंटर को भी काम करना होगा, स्टेट गवर्नमेंट को भी अपने लेवल पे काम करना होगा, लोकल गवर्नमेंट को भी अपने लेवल पे काम करना होगा। तो ये आप मेंशन कर सकते हैं कि डेमोक्रेसी की जो है, आप कह सकते हैं कि जब ग्रास रूट डेमोक्रेसी हमारी होती है, जो पंचायत हो गई, म्यूनिसिपैलिटीज़ हो गई, आ, तो ये इसे ग्रास रूट डेमोक्रेसी कहते हैं, आ, third tier of the government कहते हैं, लोकल गवर्नमेंट कहते हैं, अलग-अलग से नाम इसके। तो इनको ही बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट ज़रूरत हो जाती है कि जब three tier of the government तीनों साथ में मिलकर जब काम करें तभी हम इन सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। अब कैसे वो देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम कंसर्न देखेंगे क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। कोई भी क्लियरिटी नहीं है।
कोई भी क्लैरिटी नहीं, मतलब इन द फंक्शंस कौन फंक्शन करेगा, मतलब एक तरीके से क्या-क्या फंक्शन, लोकल गवर्नमेंट के फंक्शंस क्या है, किसी को कुछ नहीं मालूम है। मतलब ऐसा बना दिया गया है, लोकल गवर्नमेंट सिर्फ नाम के लिए रह के गया है। सिंपल सा अगर मैं कहूँ आपको, कभी-कभी उनको पैसा दे दिया जाता है, उनका मोनेटाइजेशन सही तरीके, जिस तरीके से स्टेट गवर्नमेंट का, सेंट्रल गवर्नमेंट का हर एक चीज़ डिसाइडेड है, उसी तरीके से यहाँ पे लोकल गवर्नमेंट की सारी चीज़ें डिसाइडेड होनी चाहिए। ये बहुत बड़ा एक पॉइंट है जो कि आपको हमेशा लिखना है। फंक्शनरीज कौन है, कौन यहाँ पे फंक्शनरी काम करने वाला कौन है, ये कुछ नहीं, किसी को कुछ नहीं मालूम है कि यार कौन काम करेगा वहाँ पे, जो इंटेलिजेंट हो, जो उस तरीके से इम्प्लीमेंट कर सके इन सारी चीज़ों को, वो कौन है, वो एक इंपॉर्टेंट, अ, रोल प्ले करता है। Then financial responsibility sir किसकी है, ये जो पैसों का लेन देन होगा वो कौन करेगा, ये पैसे कहाँ आएंगे। हम चलिए काम तो करने के लिए रेडी हैं, लेकिन काम करने वाले भी मिल गए हमको, फंक्शन भी मिल गए, चलो थोड़ा बहुत कुछ फंक्शन मिल गए हमको, काम करने वाले लोग भी मिल गए, लेकिन पैसा कहाँ से आएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि जब पैसों की बात की जा रही है तो देखिए अब फंक्शन मैपिंग जो है एम्बिगुअस बताया जा रहा है। यहाँ पे फाइनेंस का एक बहुत अच्छा इन्होंने एक पॉइंट रखे हैं जो आप अपने आंसर राइटिंग में बाकायदा मेंशन कर सकते हैं कि जब भी इस तरीके से पूछा जाए तो इसमें से कुछ जनरल पॉइंट्स हैं, कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स हैं, तो इन सभी पॉइंट्स को आप नोट डाउन कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिनको आप अप-, अपने आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि, आ, कोरोना बॉन्ड उसी इशू किया जा सकता है म्युनिसिपैलिटीज़ पंचायत के द्वारा कि कोरोना बॉन्ड इशू कर दिया जाए, तो उन्हें ये पावर दी जाए, उन्हें ये सिस्टम वहाँ पर तैयार किया जाए। सेकंड नंबर पे एमपी लेड्स जो स्कीम थी, एमपी लेड स्कीम जो, आ, हर एक एमपी को पैसा दिया जा रहा था एक, एक तरीके से आदर्श ग्राम योजना के तहत, जो कहते हैं ना आदर्श ग्राम योजना, तो एक आदर्श ग्राम बनाने के लिए, तो उस वो जो है पैसा अब तो देखिए मुहैया हो नहीं रहा है, तो वो पैसा अब इन्हें दे दिया जाए तो म्यूनिसिपैलिटीज़ को और पंचायत को, तो जो जिससे वो उन पैसों से वर्क कर सके। स्पेशल कोविड नाइन्टीन जो है गवर्नमेंट के द्वारा ग्रांट्स दिए जा सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिए जा सकते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के दिए, दिए, अ, द्वारा दिए जा सकते हैं। तो कुछ हिस्सों में ये, अ, कुछ ऐसे डिवीजन में, कुछ रेशियोज में दोनों मिलके स्पेशल ग्रांट जो है लोकल गवर्नमेंट को दे दे, क्योंकि लोकल लेवल पे लोग अगर सही रहेंगे, जो लोग क्योंकि बहुत ज़्यादा माइग्रेंट्स वर्कर जो हैं यहाँ से गांव गए हैं, बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है, तो अब उनकी लाइवलीहुड इफेक्ट होगी, उनकी सारी चीज़ें इफेक्ट होगी। जनरल चीज़ें बहुत एक बड़ा जो हमारा तबका है पॉपुलेशन का वो गांव में रहता है, तो उसको एक बचाने की ज़रूरत है। आज उनके लिए सारी सिक्योरिटी करने की ज़रूरत है, हर एक, अ, सोशल सिक्योरिटी से लेके उनके हर एक चीज़ की सिक्योरिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फूड सिक्योरिटी से लेके, तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती हैं। फिर थर्टीन फाइनेंस कमीशन ने क्या बोला था, बॉयंसी।
प्रिडिक्टेबल सोर्स रेवेन्यू। तो एक रेवेन्यू का सोर्स बनाइए कि प्रिडिक्टेबल सोर्स ऑफ रेवेन्यू की हाँ ये जो रेवेन्यू है वो को लोकल गवर्नमेंट को जाएगा, ये म्यूनिसिपैलिटीज़ को जाएगा, ये पंचायत को जाएगा। इस तरीके से लोकल लेवल पे आप तैयार कीजिए कि वो उनको परमानेंट कहाँ से आता रहे, मिलता रहे। ऐसा ना रहे कि वो स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंडेंट है, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंडेंट है, तो ये सारी चीज़ें ना रहें, इसलिए ये चीज़ लेके आया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, आप जब भी ये वर्ड आए, मतलब ये सारी चीज़ें आए तो आप इसे मेंशन कर सकते हैं। अब कुछ वर्ड देख लेते हैं। एम्बिगुअस का मतलब होता है अनक्लियर, कंफ्यूजिंग, मतलब किसी चीज़ में आप क्लियरिटी नहीं है। मतलब जैसे कि अब मैंने आपको यहाँ पे बताया ना कि, आ, लोकल जो उनके जो फंक्शन है वो एम्बिगुअस है, मतलब क्या है, क्लियरिटी नहीं है उनके फंक्शन की, फंक्शन की जो मैपिंग है उनका अनक्लियर है कि किस तरीके से फंक्शन होना चाहिए, कंफ्यूज हो रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, कहीं पे कुछ हो रहा है, कहीं पे कुछ हो रहा है, तो इसलिए एम्बिगुअस का मीनिंग आपको पता होना चाहिए। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है अनोखा, अद्वितीय, which can not happen before, जो इससे पहले कभी नहीं हुआ, बिल्कुल एक अनोखी चीज आपने देख लिया, अनोखी चीज आपको पता चल गई, उसे हम कहेंगे अनप्रेसिडेंटेड। क्लियर हो गया। एकोमोडेट, एकोमोडेट मतलब होता है किसी चीज को स्थान देना, किसी चीज को प्रायोरिटी देना, किसी जैसे सपोज आप लोकल गवर्नमेंट को क्या दे रहे हैं, एक स्थान दे रहे हैं, एक उसका एक जिम्मा सौंप रहे हैं, तो वो उससे क्या कह रहे हैं, आप एकोमोडेट कर रहे हैं। क्लियर हो गया। बिडेविल क्या होता है, बिडे, बी डेविल, बी डेविल का मतलब होता है सताना, किसी को सता, अगर आप किसी को प्रताड़ित कर रहे हैं, सता रहे हैं, कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, तो वो बिडेविल कहलाता है। क्लियर। चलिए resume dialogue with Nepal, next article है resume dialogue with Nepal. Link road, अब यहाँ पे पहले हम बैकग्राउंड देख लेते हैं। लिंक एक रोड तैयार की गई है इंडिया के द्वारा दरचूला से लेकर लिपुलेख तक तक। क्लियर हो गया। अब लिपुलेख जो है हो गया, लिपुलेख जो पास हो गया और काला पानी जो हो गया, इसको डिस्प्यूटेड बॉर्डर इसको माना जाता है, क्योंकि नेपाल इसको अपना पार्ट बनाता है और इंडिया से अपना पार्ट बोल रहा है। और नेपाल ने अभी इंडिया जो नया मैप जारी किया है उसके तहत ये जो पार्ट है, ये दोनों पार्ट को उसने अपने मैप के अंदर इंक्लूड कर लिया, इसलिए ये डिस्प्यूटेड पार्ट निकल के आ गया है। हमने लिंक रोड क्यों बनाया, कैलाश मानसरोवर जो यात्रा है वो ईजी हो जाए इसलिए हमने बनाया। इसका एक स्ट्रेटेजिक एडवांटेज भी है। क्या एडवांटेज है आपको पता होना चाहिए, नियर टू चाइना बॉर्डर, क्योंकि चाइना क्या कर रहा है, अपने बॉर्डर के आसपास बहुत तेजी से इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रहा है और इंडिया के काफ़ी पास आ गया है, तो इसलिए इंडिया को भी ज़रूरत है कि इंडिया भी इस तरीके से ब्रॉडर, जो है, बॉर्डर के पास इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किए, बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करे, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम बैकग्राउंड में एक सुगौली ट्रीटी देख लेते हैं जो 1816 में हुई थी। महाकाली रिवर को इसे बॉर्डर माना गया था, काली रिवर को बॉर्डर माना गया था उस सुगौली ट्रीटी के तहत, तो ये आपको पता होना चाहिए। देखिए ये तो होगी बैकग्राउंड की बात। अब देखिए यूनिक रिलेशनशिप की जो इस आर्टिकल के अंदर बात की जा रही है रिज्यूम डायलॉग की इंडिया और नेपाल के बीच में कुछ यूनिक सा रिलेशनशिप क्या है वो आपको पता होना चाहिए।
जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं यूनिक रिलेशनशिप में ये सभी पॉइंट्स जब भी यूनिक रिलेशनशिप की जब बात लिखी जाता है, ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो जनरल हम जनरल से पॉइंट्स लिख लेते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ यूनिक रिलेशनशिप ऐसे हैं जो सिर्फ नेपाल के साथ ही हैं। आप ये चीज़ चाइना के साथ नहीं लिख सकते, पाकिस्तान के साथ नहीं लिख सकते और किसी दूसरी कंट्रीज के साथ नहीं लिख सकते। तो यूनिक रिलेशनशिप सिर्फ पर्टिकुलर किसी एक कंट्री के साथ होता है। क्लियर? कैसे? जैसे कि हमारा सोशल कल्चर और इकोनॉमिक सिविलाइजेशन का लिंक है बहुत तेज़ी से, वहाँ पे उनके 3 लाख जो नेपालीज हैं और जो है इंडिया में रह रहे हैं, काम कर रहे हैं, इससे ज़्यादा जो है नेपाली जो है इंडिया में रह रहे हैं, कुछ एम्प्लॉयमेंट की वजह से, कुछ आ, अपने मतलब एक तरीके से पढ़ाई की वजह से, स्टडी की वजह से, तो अलग-अलग उनकी वजह हो सकती है, इन वजह से वो इंडिया के अंदर रह रहे हैं। इंडिया में, इंडिया के बहुत लोग वहाँ जाते रहते हैं। ओपन बॉर्डर है इंडिया और नेपाल के बीच में, ऐसा नहीं कि आपको वीज़ा लेना पड़ता है या कुछ इस तरीके की बॉर्डर है, आप आराम से नेपाल जा सकते हैं, नेपाल से इंडिया आ सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा हमारे रिलेशनशिप को शो करता है। ठीक है, जैसे फ्रीडम, हमारे फ्रीडम स्ट्रगल तक में इंडिया नेपाल ने काफ़ी पार्टिसिपेट किया था, जैसे बीपी कोइराला ने और बहुत और भी जो नेपाली थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। एक जो बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप बिल्कुल मेंशन करना ना भूलिएगा, गोरखा राइफल, जो हमारे इंडियन आर्मी का जैसे अलग-अलग राइफल्स होते हैं, तो गोरखा जो राइफल है रेजिमेंट है एक तरीके से आप कह लीजिए, गोरखा रेजिमेंट जो है गोरखा राइफल्स कहते हैं। तो एक ट्रुप होती है आर्मी की, उसे हम गोरखा राइफल्स के नाम से कहते हैं। और रेजिमेंट ये बहुत ही खतरनाक ऐसा कहा जाता है, बहुत ही तेज, बहुत ही तर्राट है। तो कहा जाता है कि गोरखा राइफल जो है इनकम्प्लीट है विदाउट नेपालीज। तो नेपालीज के जो लोग हैं हमारी इंडियन आर्मी के अंदर सर्व कर रहे हैं और बहुत ही बड़े लेवल पे सर्व कर रहे हैं, ये इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और बहुत से वॉर में उन्होंने मतलब खोए हैं, हमने नेपालीज को भी खोया, खोया है, उनकी डेथ हुई है, उनकी बहुत ज़्यादा मतलब तरीके से लॉसेस हुए हैं, तो उन्होंने अपना योगदान दिया है, तो हमने बहुत सारे लड़ने में, तो इसलिए एक यूनिक रिलेशनशिप शो करता है और ये दर्शाता है कि सिर्फ इस, इस रोड की वजह से हम अपने रिलेशन को बिगाड़े ना, हमें एक नेक्स्ट लेवल पे रिलेशनशिप को लेके जाना है और इसको सोचना है इसके बारे में क्या कर सकते हैं। क्लियर? इससे रिलेटेड कुछ वर्ड्स हैं उसको हम देख लेते हैं, जैसे डिलाइटेड। डिलाइटेड मतलब होता है आनंदित, प्रसन्न करना, हैप्पी। आप बहुत ज़्यादा डिलाइटेड हो रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा हैप्पी हो रहे हैं। पिलग्रिम्स का मतलब होता है तीर्थयात्री, जो तीर्थयात्री उन्हें होते हैं उन्हें पिलग्रिम्स कहते हैं। रिएक्शनरी एक तरीके से सुधार विरोधी, किसी चीज़ में इंप्रूवमेंट हो रहा है, ये एक तरीके से आइडियोलॉजीज हो सकती है, रिएक्शनरी आइडियोलॉजीज कह सकते हैं। इसके बेसिस में पार्टीज भी बनती हैं। A person or a group tries to change in the political or social system of the country, जो चेंज हो रहा है उसको रोकने की कोशिश कर रहा है, तो उसे हम कह, कहेंगे रिक्रिएशनरी, तो सुधार विरोधी। क्लियर हो रहा है?
प्रिवेल का मतलब क्या होता है? प्रिवेल का मतलब होता है किसी चीज़ में सफल होना और किसी को राजी करना। किसी को आपने मना लिया है कि आप ये काम कर लीजिए जिसे आप कोई मान नहीं रहा, तो उसको आप प्रिवेल करवा लीजिए। तो जैसे हमने नेपाल को प्रिवेल कर, कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि उसे हम राजी करवा लें, तो ये हो जाता है प्रिवेल। मटीरियलाइज का मतलब क्या होता है? मटीरियलाइज का मतलब होता है प्रकट होना, कार्यान्वित होना। क्लियर हो गया? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है ई डिप्लोमेसी से रिलेटेड। अब देखिए ई डिप्लोमेसी जो है, डिप्लोमेसी का मतलब आपको पहले मैंने बताया था फॉरेन, एक तरीके से कि किसी भी फॉरेन कंट्रीज के साथ हम किस तरीके से रिलेशनशिप रहते हैं, एक तरीके से आप कह सकते हैं कूटनीति जो है, हमारे व्यवहार कुशलता किस कितने अच्छे तरीके से हम अपने रिलेशंस को उसके साथ बनाते हैं, उसे डिप्लोमेसी कहा जाता है, ई डिप्लोमेसी, सॉरी डिप्लोमेसी कहा जाता है। अब ई डिप्लोमेसी मतलब इंटरनेट के माध्यम से कुछ समिट्स हो रहे हैं, जैसे India Australia virtual summit, bilateral summit हुआ, फिर जी ट्वेंटी, नैम, सार्क, तो ये सभी ई ई जो डिप्लोमेसी है उसके कंसर्न सारी चीज़ बताई जा रही है कि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है, जैसे कि साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, देखने को मिल सकती है, less productive in terms of the crucial sticking point. अब देखिए बहुत सारे ऐसे क्रूशियल पॉइंट्स होते हैं जब आप मिल के किसी से, या फिर आपने देखा होगा फ़ोन में या फिर बात करते हैं या फिर वीडियो कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो आप जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात होती है उसको नहीं कर पाते हैं। आप कोशिश करते हैं कि मिल से उससे कुछ जो भी अगर बहुत ज़्यादा ऐसी बात है तो आप मिल के कोशिश करिए कि मिल के उससे बात करें, तो वो एक इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पे बता रहा है लैक ऑफ स्ट्रक्चरल डायलॉग, यहाँ पे बहुत ज़्यादा लैक मिलेगा स्ट्रक्चरल डायलॉग का, मतलब कमी मिलेगी देखने को। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि जब ऐसी कंडीशन हो रही हो जहाँ पे ना से तो अच्छा ही है। देखिए आप अगर आप बिल्कुल ही बात नहीं करेंगे, बिल्कुल डायलॉग नहीं करेंगे तो बिल्कुल ना नहीं होगा, लेकिन उससे तो अच्छा ही है ना कि हाँ कर लेते हैं। तो ये यहाँ पे ये चीज़ बताया जा रहा है। साइबर सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा इनसिक्योरिटी जो है, बहुत बड़ा इशू है कि मैं भी पॉसिबल कुछ ऐसी बातें होती हैं जो हम मीडियम में नहीं लाना चाहते या दो देशों के बीच में रहना चाहती किसी तीसरे देश को ना पता चले, तो ड्यू टू सिक्योरिटी की वजह से, रीजन की वजह से वो लीक हो सकती है बात, या कुछ भी इस तरीके से ऐसे प्रॉब्लम है, कुछ भी हम डील कर रहे हैं, ऐसे बहुत सारे रिलेशनशिप होते हैं, बहुत सारी ऐसी इंटरनेशनल लेवल पे बातें होती हैं जो मीडिया पे नहीं लाई जा सकती है। तो इसलिए उसके लिए ये सारी चीज़ें जो है साइबर सिक्योरिटी इनसिक्योरिटी एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। क्लियर? इससे रिलेटेड, इस आर्टिकल से रिलेटेड कुछ वर्ड्स है उसको हम देख लेते हैं। जैसे डिप्लोमेसी, मैंने आप, अभी आपको बताया व्यवहार कुशलता, किससे, किसी, किसी से आपका कैसा डिप्लोमेसी है, किस तरीके से आप आ, आंसर दे रहे हैं, किस तरीके से कैसे उससे डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप है, वो सारी चीज़ें बताती है। डेलीगेशन का मतलब होता है प्रतिनिधि मंडल, किसी चीज़ को आप डेलीगेट कर रहे हैं, मतलब एक तरीके से आप प्रतिनिधि कर रहे हैं, जहां पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसको हम कहते हैं डेलीगेशन।
ब्रेक थ्रू का मतलब है भेदन करना। जैसे, अ, सपोज कोई भी ऐसी बात हो गई है, अब उसको ब्रेक थ्रू कर रहे हैं जो हम बताना नहीं चाहते हैं, लेकिन वो मीडिया में वापस, अ, आ गई, तो वो क्या हो गई, ब्रेक थ्रू हो गई। कोई भी न्यूज़ जो हो गई ब्रेक थ्रू हो गई। इनके ऊपर मैं भी कोशिश करिए, आप आर्टिकल्स को पढ़ने की कोशिश करिए, सेंटेंस बनाने की कोशिश करिए। जेनिथ का मतलब होता है चरम सीमा, कोई भी चीज़ बिल्कुल टॉप पे पहुंच चुकी, चरम सीमा में अपने पहुंच चुकी, शिखर पे पहुंच चुकी है, उसे हम जेनिथ कहते हैं। क्लियर हो गया। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था, कैसा रहा आपको कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है। लेक्चर को शेयर करना है फटाफट। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो जरूर से ज्वाइन कीजिए, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना है और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तक करना है। अपने टेलीग्राम ग्रुप के अंदर जो लोग भी सजेशन देते हैं, काफ़ी लोगों को सजेशन वगैरह भी दे रहे हैं कि यहाँ शेयर करिए, यहाँ करिए, तो आप खुद शेयर कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास थोड़ा सा काम ज़्यादा रहता है। तो देखिए हम तो जैसे ऐसा है कि आपको कंटेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं और कोशिश करेंगे और ज़्यादा अच्छे कंटेंट को इम्प्रूव करते रहें हम डे बाय डे, और भी चीज़ें हम, अ, जो है धीरे धीरे इसके अंदर इंक्लूड करते रहेंगे। Mains answer writing, MCQ मैं भी जैसा भी पॉसिबल होगा मैं आगे इस सारी चीज़ें करता रहूँगा। लेकिन आप ये चीज़ इंश्योर करिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लेक्चर को शेयर करते रहिए, और जितना ज़्यादा शेयर होगा, जितना ज़्यादा हमारी कम्युनिटी बढ़ती जाएगी, जितना ज़्यादा लोग इससे जुड़ते जाएंगे, उतना ज़्यादा आपको भी प्रॉफिट होगा और हमारा भी, हमको भी मोटिवेशन मिलता रहेगा एक पढ़ाने का, एक कंटिन्यूटी मेंटेन करने का। So thank you very much for the discussion. Lecture को शेयर करते रहिए और लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए फटाफट।